अवसर सभी को मिलता है, कुछ लोग रिकॉर्ड बनाते हैं तो कुछ लोग बहाने। तो स्वागत है दोस्तों हमारे इस खूबसूरत से channel satish chauhan study point में। तो आज की वीडियो में उन्हें प्रणाम के भाग दो के बारे में अध्ययन करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। जिनके गीतों के पढ़ने से मिलती शांति, जिनकी तानों के सुनने से झिलती भ्रांति, छा जाती मुख मंडल पर यौवन की कांति, जिनकी टेको पर टिकने से टिकती क्रांति, मरण मधुर बन जाता है जैसे वरदान, अधरों पर खिल जाती है मादक मुस्कान, नहीं देख सकते जग में अन्याय बितान, प्राण उच्छ्वसित होते होने को बलिदान, होने को बलिदान। तो इस पद्यांश में कवि उन गीतकारों की प्रशंसा कर रहे हैं जिनके गीत जनसाधारण के हृदयों को शांति, उत्साह व बलिदान की भावना प्रदान करती है। देखिए किस प्रकार कवि बता रहे हैं। जिनके गीतों के पढ़ने से मिलती शांति, शांति माने सारा संसार सुखमय। गीतों की यानी कवि उन कवियों की प्रशंसा कर रहा है कि मैं उन कवियों की प्रशंसा करता हूं जिन कवियों के गीतों के पढ़ने से शांति मिलती है, सुख का अनुभव होता है, तथा जिनकी तानों के सुनने से, जिनके मधुर गीत के सुनने से, मीठी मनमोहक आवाज़ के सुनने से झिलती माने समाप्त हो जाती है, भ्रांति माने डर, यानी जिनकी मनमोहक मधुर आवाज़ को सुनने से हमारे अंदर का जो भय होता है वह शांत हो जाता है, समाप्त हो जाता है। उन कवियों को मैं अपने सच्चे मन से प्रणाम करता हूँ। छा जाती मुखमंडल पर यौवन की क्रांति। आगे कवि बता रहे कि छा जाती मिस ढक लेती है मुखमंडल पर, यानी चेहरे पर यौवन माने जवानी की कांति माने चमक, कि जिन कवियों के मुखमंडल पर जवानी की चमक छा जाती है, जिनमें जोश आ जाता है, जिनमें उत्साह आ जाता है, जिनकी टेकों पर टिकने से टिकती क्रांति, जिनकी टेकों पर, जिनके सहारे के द्वारा टिकने से, यानी जो युद्ध के मैदान में टिक जाते हैं, उनके टिकने से क्रांति टिकती क्रांति क्रांति टिक जाती है, युद्ध की क्रांति टिक जाती है। मैं उन कवियों को नमन करता हूँ, मैं उन देशभक्तों को नमन करता हूँ जिन्होंने भारत देश में अपने उत्साह और जोश तथा जज्बे का परचम लहराया है। मरण मधुर बन जाता है जैसे वरदान। आगे कवि बता रहे हैं कि मरण माने मृत्यु मधुर बन जाता है जैसे वरदान, कि इन कवियों की इतनी उत्साह, शक्ति और बलिदान होता है कि इनके कारण मरणशील व्यक्ति भी वरदान के द्वारा मीठा बन जाता है, मनमोहक बन जाता है, मधुर बन जाता है तथा अधरों पर खिल जाती है मादक मुस्कान। इन लोगों के कारण ही अधरों यानी ओठों पर खिल जाती है, यानी फैल जाती है, मादक माने मीठी, मुस्कान माने मुस्कुराहट। और इन वीर जवानों के कारण ही सभी लोगों के चेहरे पर एक मीठी मुस्कान छा जाती है। नहीं देख सकते जग में अन्याय बितान, नहीं देख सकते जग माने संसार में, अन्याय माने अन्याय, बितान माने किसी भी क्षेत्र में। ये वीर किसी भी संसार के किसी भी क्षेत्र में अन्याय का सहन नहीं कर सकते, उसका विरोध करते हैं। प्राण उच्छ्वसित होते होने को बलिदान, इनके जो प्राण है उच्छ्वसित होते हैं, उत्तेजित हो जाते हैं होने को बलिदान। बलिदान के लिए इनके प्राण हमेशा तत्पर रहते हैं। ये कभी भी युद्ध से डरते नहीं और विरोधियों से युद्ध के प्रति सच्चे मन से युद्ध लड़ते हैं और इस युद्ध के प्रति अपने प्राणों की चिंता नहीं करते हैं। वो सोचते हैं कि हमें हमारा बलिदान हो जाए फिर भी हमें किसी बात का गम नहीं, लेकिन हम अन्याय को सहने वाले नहीं हैं। आगे कवि बता रहे हैं कि जो घावों पर मरहम का कर देते काम, उन सहृदय हृदयों को मेरे कोटि कोटि प्रणाम। बता रहे हैं कवि कि जो घाव पर यानी जो चोट लगने पर मरहम का कर देते काम, यानी चोट लगने पर जिस प्रकार मरहम घाव को शांत करने का काम करता है, ठीक उसी प्रकार युद्ध के समय हमारे जोश, जज्बा और उत्साह देने का काम जो वीर सैनिक, जो वीर बहादुर कर देते हैं, उन सहृदयों को, उन लोगों को, सच्चे हृदय को, सच्चे मन के साथ मेरे कोटि प्रणाम, मेरा कोटि कोटि, मेरा करोड़ों करोड़ों प्रणाम है। फिर से देख लीजिए, जिस प्रकार घाव लगने पर मरहम चोट को कम कर देता है, ठीक उसी प्रकार जो वीर बहादुर सच्चे मन से देश सेवा में अपने प्राणों की बलि कर देते हैं, मैं उन बहादुरों को सच्चे मन के साथ कोटि कोटि प्रणाम करता हूँ। तो दोस्तों, ये रहा पार्ट टू। अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।